सिडनी क्रिकट ग्राउंड में खेले गए तीसरे टेस्ट मैच के पांचवे दिन मेजबान टीम के कप्तान टीम पेन ने बल्ले बाजी कर रहे रवी चंद्रान अश्विन का ध्यांग भंग करने की कोशिश की दरसल मैच के आखरी दिन अश्विन और हनुमा विहारी की साजेदारी चल रही थी दूसरे तरफ आस्ट्रेलियाई टीम क्विकट लेने की कोशिश में लगी हुई थी इसी दौरान कप्तान पेन विकट के पीछे से अश्विन का ध्यान तोडने में लगे थे जैसा कि आप 56 गेंद पर 62 रनों की अटूट साजेदारी की और इस साजेदारी को तोड़ पाने में कंगारू गेंदबाच कामियाब नहीं हो पाए इसी बीच पांचवे दिन अश्विन और हनुमा की साजेदारी से हताश कंगारू कप्तान टिम पेन को एक तरकीब सूची इसी के बाद पारी के 122 ओवर में पेन को अश्विन से कुछ कहते हुए सुना गया था बता दे कि उनकी बाते स्टंप माइक में कैद हो गई थी और वह recorded audio सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वाइरल हो रहे audio में पेन अश्विन से यह कहते सुने जा रहे हैं कि तुम्हारे गाबा आने का इंतजार नहीं कर सकता एश जिसके जवाम में अश्विन कहते हैं कि तुम्हारे भारत आने का इंतजार नहीं कर सकता वो तुम्हारी आखरी सीरीज होगी दरसल audio में टिम पेन मजूदा सीरीज के चौथे टेस्ट की बात कर रहे थे यह टेस्ट 15 जनवरी से ब्रिस्बेन के गाबा में खेला जाना है कहा जाता है कि आस्ट्रेलिया टीम को वहां हराना मुश्किल है क्योंकि आस्ट्रेलिया टीम 1988 के बाद वहां टेस्ट मैच नहीं हारी है बारहल आस्ट्रेलिया के कप्तान टिम पेन ने मैच के बाद टीम के प्रदर्शन की जिम्मेदारी खुद पर लेते हुए कहा कि उनकी टीम ने कई कैच टपकाए हैं पेन ने खुद दो बार पंत का और एक बार विहारी का कैच टपकाया था उन्होंने कहा है कि मुझे लगता है कि हमने मैच जीतने के लिए परियाप्त मौके बनाए थे इस ड्रॉक को पचा पाना मुश्किल है हमारे गेंदबाज चांदार थे लियोन ने अच्छी गेंदबाजी की बस हम कैच पकड़ने में नाकाम रहे आगे उन्होंने कहा है कि अब ब्रिजबेन का इंतजार कर रहा हूँ हमने पिछले दो मैचों में अपने सर्विस्रेश्ट खेल नहीं खेले हमारे गेंदबाजों ने काफी मौके बनाए थे फिलाल इस बारे में आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं साथ इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थन्यवाद एक किलकुल नए सों संडे नाइट मिस्ट्री हर अभी बार रात साड़े तस बजे सिर्फ और सिर्फ तहमें समयरा पर